हाँ, एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसको पढ़ोगे तो भी मज़ा आता है, ठीक है। ऐसा लगता है कि वाह यार, इतने दिन अपने जो जीके पढ़ी थी वो कोई काम की नहीं थी, मतलब अब जो जीके पढ़ रहे हैं वाकई काम की है, मतलब क्योंकि इसमें काफ़ी चीज़ों का नॉलेज होता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन, राजस्थान में उद्योग, Industry in Rajasthan. और यहाँ से प्रश्न मुझ-, मेरे हिसाब से दो तीन आने चाहिए। बाकी जो और अदर एग्जाम होते हैं उसमें चाहे राजस्थान एलडीसी हो, चाहे वीडियो हो, चाहे पटवार हो और चाहे आरएस का एग्जाम हो, वहाँ तो बहुत ज़्यादा प्रश्न आते हैं। उतना लेवल तो मैंने करवाया भी नहीं है, बहुत ज़्यादा वेरी सिलेक्टिव मटेरियल है जो बीएसटीसी, पीटीईटी और छोटे मोटे एग्जाम एलडीसी, इनमें सीधे सीधे प्रश्न छपेंगे। बहुत ज़्यादा टॉप लेवल का सेशन, ढंग से पढ़ लेना, प्रश्न पक्का है। फिर वही बात दोहराऊंगा, जिसकी राजस्थान जीके कमज़ोर है वो इन टॉपिक को हल्के में मत लेना। यहाँ से प्रश्न आना पक्का है, भले ही बाकी सब्जेक्ट में जैसे हिस्ट्री कितनी पढ़ लो, कल्चर कितना ही पढ़ लो, not fix, लेकिन यहाँ से फिक्स है, ठीक है ना। तो हेडिंग लगा सकते हैं आप, राजस्थान में उद्योग। एक बार मेरे समझो फुल्ली अपडेट कर दिया है, न्यू बिल्कुल राजस्थान जीके के अकॉर्डिंग हो गया है। आराम से समझो, थोड़े बेसिक बात कर लेते हैं एक मिनट के लिए कि जब राजस्थान का गठन हुआ था उस टाइम पर राजस्थान मात्र ग्यारह बड़े उद्योग थे, ठीक है। सात सूती वस्त्र उद्योग थे, ठीक है, दो सीमेंट उद्योग थे और दो चीनी उद्योग थे और दो सौ सात पंजीकृत फैक्ट्रियां थी जब हमारे, लेकिन आज तो हजारों की संख्या में संयंत्र लग चुके हैं सूती वस्त्र उद्योगों के, और चाहे सीमेंट के हो चाहे चीनी के हो, जगह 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 उद्योग लग चुके हैं, संयंत्र लग चुके हैं, फैक्ट्रियां लग चुकी है, लेकिन पहले की बात है। फिर क्या हुआ, आपको पता है हर पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हर चीज़ को एक रखा गया था। जैसे पहले में कृषि एग्रीकल्चर को पहले अनाज पैदा करने का फोकस रखा गया था। फिर दूसरी पंचवर्षीय योजना जो महालनोबिस के द्वारा दी गई थी और महालनोबिस मॉडल के नाम से जानी जाती है उन्नीस सौ छप्पन इकसठ में, ठीक है। तो दूसरी पंचवर्षीय योजना दो उन्नीस सौ छप्पन इकसठ में जो आई थी महालनोबिस मॉडल के बेस पर, उस पर उद्योगों पर जो है जोर दिया गया था। ये प्रश्न आया हुआ भी है कि कौन सी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हमारे राजस्थान के अंदर उद्योगों पर जोर दिया गया था। तो सेकंड पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत उद्योगों पर आपको बताइए, पहली में कृषि, दूसरी में उद्योग, ठीक है। इसके अलावा राजस्थान में उद्योगों को लेकर कुछ औद्योगिक नीतियां भी बनी है, जैसे अपने खनिज नीतियां पढ़ी थी, वैसे औद्योगिक नीति, औद्योगिक नीतियां भी वेरी इंपॉर्टेंट है। पांच औद्योगिक नीतियां बन चुकी है। पहली बनी, सिर्फ ईयर याद कर लो, सिर्फ साल याद कर लो, उन्नीस सौ अठहत्तर में पहली, <clears throat> नाइनटीन नाइन्टी वन में सेकंड, थर्ड बनी नाइनटीन नाइन्टी फोर में, फोर्थ बनी नाइनटीन नाइन्टी एट में और फिफ्थ दो हज़ार उन्नीस में। ये पांच जो है औद्योगिक नीतियां हैं, ध्यान से समझना आपको।
फिर राजस्थान सरकार ने 19 अगस्त 2021 को उद्योग विभाग का नाम बदल दिया है, और मतलब जब हमारे गहलोत साहब सरकार थी, अब इसका नाम हो गया उद्योग एवं वाणिज्य विभाग। क्या हो गया? उद्योग एंड वाणिज्य विभाग, यानी कि Industry and commercial department. Very important है, ये भी ना बातें आ जाती है। तो ये तो खैर बेसिक बेसिक सी बातें थी जो बहुत ज़्यादा ईजी है। नॉलेज हिस्ट्री की एक तरीके से अपन को जानना भी ज़रूरी है, लेकिन इसके बाद जो पढ़ेंगे वो एक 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 उद्योग पढ़ेंगे। जैसे कि चाहे सीमेंट उद्योग हो, चाहे वो अपना कांच ग्लास इंडस्ट्री ग्लास उद्योग हो, चाहे सूती वस्त्र उद्योग हो, चाहे कोई सा भी उद्योग, सारे के सारे पढ़ना है। उनकी मील कहाँ कहाँ पर लगी, कब लगी, कौन सा फर्स्ट राजस्थान में बने, कौन सा सेकंड बने, वो सारी बातें अपन को जाननी है। प्रश्न वहां से पक्का है। जैसे पहली मैं अगर बात करूं सूती वस्त्र उद्योग, हेडिंग क्या लगानी है? सूती वस्त्र उद्योग। तो सबसे पहले सूती वस्त्र उद्योग की एक तो सबसे बड़ी खास बात यह, प्रश्न आया हुआ है, चार उद्योगों के नाम होंगे और आपसे पूछेंगे राजस्थान का परंपरागत या फिर प्राचीनतम उद्योग कौन सा है, तो सूती वस्त्र उद्योग। दूसरा प्रश्न, राजस्थान का प्रथम कृषि आधारित उद्योग कौन सा है, तो सूती वस्त्र उद्योग। अब ये बातें चलो बेसिक हो गई। इसके बाद में जो भी कोई उद्योग आप स्टार्ट करोगे तो उसकी कुछ मिल या फैक्ट्री लगाओगे, बिल्कुल लगाएंगे। तो राजस्थान की पहली सूती वस्त्र मिल जो लगी थी वो लगी थी द कृष्णा मिल लिमिटेड। पहली बात तो मिल का नाम याद करना है, वेरी इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट छपेगा, प्रश्न छपने वाला है, ठीक है। तो द कृष्णा मिल लिमिटेड। दूसरी बात, किन के प्रयासों से या किन के द्वारा स्थापना की गई, तो सेठ दामोदर दास और कर्नल डिक्सन था, क्योंकि अंग्रेजों का राज था और अंग्रेज ज्यादातर आपको पता है अजमेर में रहा करते थे। तो स्थापना हुई थी 1889 में ब्यावर में। हालांकि ब्यावर पहले अजमेर था, आपको पता ही है, लेकिन अब ब्यावर खुद जिला बन गया, तो इसलिए अपन ब्यावर भी याद रखेंगे तो अजमेर भी याद रखेंगे, वो खैर अपन को वैसे ही पता है, ठीक है। उसके बाद में दूसरी सूती मिल बनी, वो बनी एडवर्ड मिल लिमिटेड। इसकी स्थापना कब हुई? 1906 में ब्यावर में, यह भी ब्यावर में, ठीक है। उसके बाद फिर मिलें बनती गई, महालक्ष्मी मिल लिमिटेड बनी, यह भी ब्यावर में, तीसरी 1925 में स्थापना हुई। उसके बाद में मेवाड़ टेक्सटाइल मिल बनी भीलवाड़ा के अंदर 1935 के अंदर। ईयर भले ही ना याद रहे, इन दो के याद कर लेना, फर्स्ट एंड सेकंड, बाकी सिर्फ जगह याद करनी है कि महालक्ष्मी मिल कहां पर है, ब्यावर, मेवाड़ टेक्सटाइल मिल कहां पर है, वो भी आपके भीलवाड़ा में। लेकिन इसको मत भूल जाना भाई, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा। महाराजा उमेद मिल्स लिमिटेड, क्या है? महाराजा उमेद मिल्स लिमिटेड 1939 में इसकी स्थापना हुई पाली में, ठीक है। 1939 में स्थापना हुई पाली में। राजस्थान की सबसे बड़ी मिल है ये, ठीक है ना, महाराजा उमेद मिल्स लिमिटेड पाली वाली। ईयर भी याद रखना है, 1939 में स्थापना हुई, पाली में हुई, राजस्थान की सबसे बड़ी सूती वस्त्र मिल है ये, ध्यान रखें, वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट।
इसके बाद में शार्दुल टेक्सटाइल लिमिटेड, ये भी एक मिल बनी, ठीक है। शार्दुल, शार्दुल सिंह आपको पता है गंगानगर, तो ठीक है, तो श्री गंगानगर जिले में। फिर श्री महादेव कॉटन मिल्स भीलवाड़ा में। बस इनकी आपको सिर्फ जगह याद करनी है, ईयर यहां पर कोई इंपॉर्टेंट की ज्यादा नहीं है। भीलवाड़ा की जब बात आ गई है तो भीलवाड़ा को किस किस नामों से जाना जाता है, प्रश्न एक बार नहीं, दो बार नहीं, बीस बार नहीं, पचास बार नहीं, सौ बार आ चुका है। भीलवाड़ा, भीलवाड़ा क्या है? भीलवाड़ा को वस्त्र नगरी कहा जाता है। एक बात, राजस्थान का मानचेस्टर कहा जाता है। वस्त्र नगरी और राजस्थान का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? भीलवाड़ा को। फिर एक दर्जा इसको और मिल गया 2009 में केंद्र सरकार के द्वारा, जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, उन्होंने वस्त्र निर्यातक, क्योंकि बहुत ज्यादा कपड़ा यहां पर बनता है तो वस्त्र निर्यातक नगर भी है भीलवाड़ा, ठीक है ना। प्रश्न आएगा कि भीलवाड़ा को वस्त्र निर्यातक नगर का दर्जा केंद्र सरकार के द्वारा कब मिला, तो 2009 में। यह भी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ये सूती वस्त्र उद्योग का डिपार्टमेंट अपने को अच्छे से पढ़ लेना है, याद करना है। बात आती है ऊनी वस्त्र उद्योग की। ऊनी वस्त्र उद्योग के अंदर मामला ऐसा है कि ऊन उत्पादन में भारत में राजस्थान नंबर वन है, ये ध्यान रखना, ठीक है। भारत में ऊन पैदा ऊन पैदा करने में या ऊन उत्पादन में राजस्थान नंबर वन पर है। देश का 30 से 35 परसेंट और कहीं कहीं पर तो 40 से 50 परसेंट भी लिखा हुआ आ रहा है। मतलब लगभग देश में आधी ऊन राजस्थान अकेला प्रोड्यूस करता है, ऊन है राजस्थान के अंदर। ध्यान रखना, देश में जितनी भी ऊन है उसकी लगभग 40 परसेंट तो राजस्थान में ही पैदा होती है। इसके बाद में बात यह भाई कि राजस्थान के अंदर जो ये ऊन है, इस ऊन का करते क्या है, इस ऊन का इस्तेमाल किस किस में किया जाता है, वो आपको समझना है। तो देखो, एक बात तो ये कि राजस्थान में ऊन से जयपुर में जो है कंप्यूटर, ठीक है, चलित गलीचा, मतलब कंप्यूटर चलित गलीचा, मेन चीज आपको कंप्यूटर चलित की कोई जरूरत नहीं है, आप तो ध्यान रखो गलीचा डिजाइन करने के काम आता है। तो गलीचे होते हैं ना जो नीचे बिछाने के काम होते हैं, दरी जैसे होते हैं समझ लो, ठीक है, ओके। फिर अविका नगर टोंक आपको पता है जयपुर के पास में ही है, वहां उसमें केंद्र ने राष्ट्रीय ऊन अनुसंधान केंद्र की स्थापना की है। प्रश्न आ चुका है, न जाने कितनी बार आ चुका है। अविका नगर टोंक, वहां पर कौन सा आ, मतलब कि अविका नगर टोंक का संबंध किससे है, तो वो है राष्ट्रीय ऊन अनुसंधान केंद्र, केंद्र सरकार के द्वारा स्थापित किया गया है। ये भी ध्यान हो सकता है राज्य सरकार लिखा हुआ जाए केंद्र के द्वारा। और बेसिकली जयपुर में गलीचों का निर्माण किया जाता है उनसे, और मेन यूज तो यही है कि गलीचे वस्त्र बनाए जाते हैं, गर्म कपड़े या फिर गलीचे। इसके अलावा टोंक में ही जगह पड़ती है मालपुरा, मालपुरा टोंक के नगद नमदे प्रसिद्ध है, नमदे, जो कि ऊन से ही बनते हैं। तो ध्यान रखें, प्रश्न क्या आएगा कि रा, राजस्थान ऊन में फर्स्ट है, ऊन का यूज क्या क्या है। एक तो गलीचे डिजाइन के अंदर, दूसरा इसको ऊन को बढ़ावा देने के लिए अविका नगर टोंक में केंद्र के द्वारा राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र खोला गया है। दो, तीसरी मालपुरा टोंक के नमदे प्रसिद्ध वो भी ऊन के बनते हैं। और भीलवाड़ा में सिंथेटिक ऊन कारखाना है, सिंथेटिक ऊन कारखाना भीलवाड़ा। ये वेरी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ध्यान से पढ़ लेना। ऊन के बारे में उतना ही कंटेंट है, बस एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। चीनी उद्योग, देखो पहला कृषि आधारित उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र, सूती उद्योग। दूसरा कौन सा है? सेकंड कृषि आधारित उद्योग है चीनी उद्योग, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। शुगर Industry, गन्ना होता है उससे चीनी पैदा होती है, तो गन्ने के कुल रस के भार से 9 से 10 परसेंट चीनी प्राप्त है ना, वो गन्ने के कुल भार का, जैसे गन्ना अगर 10 किलो है तो 1 किलो चीनी पैदा होगी, ऐसा मान लीजिए। गन्ना बेसिकली कहाँ कहाँ पर ज्यादा पैदा होता है? तो श्री गंगानगर, चित्तौड़गढ़ और बूंदी, ठीक है, राजस्थान की बात करें अपन। ओके, फिर प्रश्न जो आज तक आ रहा है रिपीट जबरदस्त, राजस्थान में चीनी मिलें कितनी है? चीन, चीन मतलब चीनी पैदा करने वाली, तो राजस्थान में शुगर की 3 मिलें हैं। एक the Mewar sugar mill limited, very very important है, भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ के अंदर 1940 में स्थापित हुई थी, वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। निजी क्षेत्र में राज्य की पहली, प्राइवेट है, ये गवर्नमेंट नहीं है, तो ध्यान रखें। The Mewar sugar mill limited कहां पर है? भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ में। कब स्थापित हुई? 1940 में स्थापित हुई। सर, सर, सरकारी है या निजी है? निजी है। ओके। दूसरी Rajasthan state Ganganagar sugar mills limited, Shri Ganganagar में ही, क्योंकि नाम में गंगानगर है। स्थापना वेरी इंपॉर्टेंट है, कब हुई? 1945 में, 5 साल बाद में, ठीक है। लेकिन 1956 में राज्य द्वारा अधिकृत इसको कर लिया गया, मतलब राजस्थान सरकार ने इसको ऐसा मान लो कि खरीद लिया और अब ये सार्वजनिक क्षेत्र में आ गई है, अब ये प्राइवेट नहीं रही है, हालांकि ये पहले प्राइवेट ही थी। इसकी कुछ खास बातें लिखी है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बातें लिख दी है। एक बात तो ये कि चुकंदर से चीनी बनने का संयंत्र 1968 में यहीं पर लगा है, श्री गंगानगर में। प्रश्न आया हुआ है, चुकंदर से चीनी बनाने का कारखाना या संयंत्र कहां पर लगा हुआ है? श्री गंगानगर में, इसी कंपनी में। इसे शहर से हटाकर कमीनपुरा गांव श्री कर्णपुर तहसील में 2016 में स्थानांतरित कर दिया था, हालांकि वो श्री गंगानगर में आती है जगह। ओके, एक मेन चीज और लिखी है मैंने, बहुत जबरदस्त चीज है ये, बहुत बार पूछा गया है।
रॉयल हेरिटेज लिकर, जो राजा महाराजाओं के टाइम पर जो शराब चलती थी वो ये रॉयल रॉयल हेरिटेज लिकर, ठीक है ना। तो बिल्कुल ये झोटवाड़ा जयपुर में, ठीक है ना, इसी कंपनी ने एक संयंत्र लगाया है, ध्यान रखना, रॉयल हेरिटेज लिकर झोटवाड़ा जयपुर के अंदर ये इसी कंपनी के द्वारा लगाया गया संयंत्र है। प्रश्न आ चुका है किसके द्वारा? Rajasthan state Ganganagar sugar mills limited Shri Ganganagar, ठीक है ना, ये ध्यान रखें। फिर है केशोराय पाटन, ठीक है, केशोराय पाटन सहकारी शुगर मिल्स लिमिटेड, ये बूंदी में है, ठीक है, केशोराय पाटन सहकारी शुगर मिल्स लिमिटेड बूंदी में है। 1956 में स्थापित हालांकि ये हुई थी, लेकिन अब ये फिलहाल बंद है, ठीक है। लेकिन प्रश्न वैसा का वैसा ही आता है, केशोराय पाटन सहकारी शुगर मिल्स का संबंध किस जगह से है या किस जिले से है राजस्थान में, तो आंसर होगा आपका बैसे बूंदी, और बैसे बंद, बैसे बंद, बैसे बूंदी। बहुत बढ़िया। अब आ जाते हैं अपन नेक्स्ट उद्योग में, डेयरी उद्योग। डेयरी उद्योग की मैं अगर बात करूं तो राजस्थान राज्य डेयरी विकास निगम, भाई कोई भी अपन कोई भी उद्योग करेंगे तो सीधी सी बात है उसकी एक संस्था बनेगी या तो कोई कंपनी बनेगी, जैसे शुगर मिलें बनी थी, मिल बनी थी, वैसे ही डेयरी उद्योग के लिए भी सबसे पहले किसको स्थापित करेंगे अपन? राजस्थान राज्य डेयरी विकास निगम की स्थापना की 1975 में, छपा हुआ प्रश्न है। फिर 1977 में इसका नाम बदल दिया और नाम बदल के कर दिया राजस्थान सहकारी डेयरी संघ, ठीक है, राजस्थान सहकारी डेयरी संघ कर दिया गया। कब? दो साल बाद में। राजस्थान में डेयरी विकास हेतु गुजरात अमूल, ठीक है ना, आनंद सहकारी डेयरी संघ, अपन पढ़े भी हैं कि गुजराती कंपनी है, इन्होंने इसका अमूल कंपनी जो है वो गुजरात की है, इन्होंने दूध के लिए श्वेत क्रांति लाई थी, वो सब अपन पढ़ चुके हैं। तो सहकारी डेयरी संघ मॉडल अपनाया गया है, है ना, डेयरी उद्योग को बढ़ावा देने के लिए। और मतलब इंपॉर्टेंट एक ही चीज है कि डेयरी उद्योग की अगर बात करें तो राजस्थान राज्य डेयरी विकास निगम की स्थापना कब हुई? 1975 में। उसका नाम राजस्थान सहकारी डेयरी संघ कब कर लिया गया? उन्नीस सौ सतहत्तर में। और दूध पाउडर, ये तो आपने सुना होगा क्योंकि चौबीस घंटे दूध रखना पॉसिबल नहीं है, कहीं कहीं पर दूर दराज कहीं जाएं करें तो दूध पाउडर भी आता है। तो दूध पाउडर कारखाना राजस्थान के अंदर पहला लगा था बैसे बूंदी में, ध्यान रखना है ना। तो दूध पाउडर कारखाना फर्स्ट इन राजस्थान, राजस्थान में पहली बार, पहला ही पहला, अब तो खैर सब जगह हो गए। तो ये बूंदी के अंदर जो है दूध दुग्ध पाउडर कारखाना, जिससे कि दूध पाउडर होता है उसे चाय बन जाती है, वही सेम दूध ही होता है, उसको सुखा के बनाया जाता है। ये वेरी इंपॉर्टेंट चीज आपको समझनी है। बात आती है भाई चमड़े उद्योग में। चमड़ा मतलब लेदर Industry. लेदर Industry के अंदर जयपुर फर्स्ट है।
ठीक है, जयपुर अग्रणी है लेदर Industry के अंदर। और फिर अपन अगर बात करें जगह विशेष की, तो बड़ू गांव नागौर को ध्यान रखना, बड़ू गांव नागौर जिले में पड़ता है, बड़ू गांव नागौर, नागौर को यूएनओ ने अपने विकास कार्यक्रम हेतु चर्म उद्योग में शामिल किया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझ लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बड़ू गांव नागौर को यूएनओ ने अपने विकास कार्यक्रम हेतु चर्म उद्योग में शामिल किया है, ठीक है, ये जरूर ध्यान रख लेना। फिर बात आती है भारत का तेरह परसेंट उद्योग है ना, चमड़ा उत्पादन राजस्थान में होता है, ठीक है ना। तो ध्यान रखें, भारत का तेरह परसेंट उद्योग चमड़ा उत्पादन राजस्थान से होता है। ऐसा मान लो कि चमड़ा उद्योग जो है ना, चमड़े का उत्पादन भारत में जितना भी होता है उसका तेरह परसेंट राजस्थान में होता है, ठीक है, ओके। फिर एक बहुत गजब का फैक्ट है जो बहुत बार पूछा गया है, वेरी इंपॉर्टेंट लगा लेना, मानपुरा माचेड़ी, ये चर्म औद्योगिक क्षेत्र जो है क्षेत्र बनाया गया है मानपुरा माचेड़ी को, मतलब यहां पर डेवलपमेंट किया जा रहा है और हो गया है। मानपुरा माचेड़ी को चर्म औद्योगिक क्षेत्र घोषित कर दिया है, फिर ऐसा मान लो स्थापित किया है, हंड्रेड परसेंट मोस्ट है। तो ध्यान रखें, एक तो ये कि यूएनओ ने अपने विकास कार्यक्रम हेतु चर्म उद्योग में शामिल किसको किया है, तो नागौर के बड़ू गांव को, और मानपुरा माचेड़ी को भी चर्म उद्योग में क्षेत्र में शामिल किया गया है। और जयपुर चमड़े उद्योग में नंबर वन पर है। तेरह परसेंट भारत का चमड़ा जो है वो राजस्थान के अंदर पैदा होता है। बात आती है सीमेंट की, वेरी इंपॉर्टेंट है सीमेंट उद्योग। उन्नीस सौ सत्रह में लाखेरी जगह पड़ती है बूंदी में, पहला सीमेंट कारखाना स्थापित किया गया था उन्नीस सौ सत्रह में, ठीक है, Lakheri Bundi, very very important fact, okay. दूसरी बात, उन्नीस सौ तिरपन में जयपुर उद्योग लिमिटेड सवाई माधोपुर, नाम तो है जयपुर उद्योग लिमिटेड, लेकिन आप यहां कंफ्यूज मत हो जाना, नाम है जयपुर उद्योग लिमिटेड लेकिन स्थापना सवाई माधोपुर है, ठीक है ना, ये ध्यान रखना, क्योंकि हो जाती है कभी कभी कंपनियां अपने यहां के रहने वाले लोग वहां जाके स्थापित करते हैं, जैसे कि जोधपुर मिष्ठान भंडार, जोधपुर नमकीन, तो जोधपुर के लोग जयपुर में भी ये सब जगह अपने नाम जोधपुर रखते हैं, ठीक है, जोधपुर कचौरी वगैरह जैसे, तो वो आप जरूर ध्यान रखना है। जयपुर उद्योग लिमिटेड, क्योंकि पहला ही ऑप्शन जयपुर होगा, तो ध्यान रखना सवाई माधोपुर में एशिया का सबसे बड़ा ये उद्योग या कारखाना है, हालांकि अभी ये बंद है लेकिन एशिया का सबसे बड़ा था, इसलिए प्रश्न तो पक्का आएगा। जयपुर उद्योग लिमिटेड सवाई माधोपुर उन्नीस सौ तिरपन में स्थापित, हालांकि अभी ये सीमेंट उद्योग कारखाना बंद हो गया है। फिर छपने वाला प्रश्न तो ये है, प्रश्न क्या आएगा कि भारत का पहला सफेद सीमेंट संयंत्र कहां पर लगा? तो आंसर होगा राजस्थान में। राजस्थान में भी कहां लगा? तो राजस्थान में जगह पड़ती है गोटन, गोटन आती है नागौर जिले में, ठीक है। तो जेके व्हाइट सीमेंट कारखाना, ये उसका पूरा नाम है, ठीक है। क्या नाम है? जेके व्हाइट सीमेंट कारखाना गोटन नागौर के अंदर स्थापित है। भारत का पहला, भारत का पहला सफेद सीमेंट संयंत्र ये कब स्थापित किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको तो पूरा याद करना पड़ेगा। उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित किया गया, ठीक है। ये बहुत गजब का क्वेश्चन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। फिर आएगा भारत की सबसे बड़ी सीमेंट कंपनी, वो तो सफेद सीमेंट है, अगर सिर्फ सीमेंट आता है कि भारत की सबसे बड़ी सफेद सीमेंट कंपनी कहां पर है, तो भाई वो भी राजस्थान में ही है, खारिया खंगार, भोपालगढ़, जोधपुर ग्रामीण, है ना। वैसे पहले जोधपुर में था बट अब ग्रामीण जिला बन गया अलग, तो जोधपुर ग्रामीण याद रखना। अल्ट्राटेक कंपनी का बिरला व्हाइट कारखाना, पहली बात तो ये कि बिरला व्हाइट कारखाना उसका नाम है, अल्ट्राटेक कंपनी का है, तो एज इट इज ऐसा प्रश्न आता है, अल्ट्राटेक कंपनी का बिरला व्हाइट कारखाना कहां पर स्थित है? तो भोपालगढ़ जोधपुर ग्रामीण के अंदर खारिया खंगार गांव में। भारत की सबसे बड़ी सीमेंट कंपनी है अल्ट्राटेक, ठीक है ना, उसका एक कारखाना है। अगर एक प्रश्न आ जाता है बहुत शानदार बहुत बढ़िया कि सीमेंट उत्पादन में राजस्थान में सबसे नंबर वन पर जिला कौन सा है, तो वो चित्तौड़गढ़ है, ठीक है ना। तो ध्यान रखें सीमेंट के उत्पादन में राजस्थान में चित्तौड़गढ़ फर्स्ट है सीमेंट उत्पादन में, ये ध्यान रखना, ठीक है ना, वेरी इंपॉर्टेंट है भाई। सीमेंट उद्योग अपना हो गया कंप्लीट। अब बात करते हैं नमक उद्योग। नमक भाई ज्यादा होता है नागौर में, ठीक है, जिला पूछे तो नागौर। नावा आपको पता है, वैसे नावा जो है पहले नागौर में होता था, लेकिन अब ये डीडवाना कुचामन में चला गया। वैसे पहले कहाँ था ये? पहले ये नागौर जिले में जगह पड़ती थी, नावा एक तहसील है, ठीक है, अब ये उस जिले में आने लग गया। तो नावा में 2002 में मॉडल साल्ट फार्म की स्थापना की गई। साल्ट का मतलब नमक ही होता है। फिर फड़ौदी पहले जोधपुर में आता था, लेकिन अब नागौर, सॉरी फड़ौदी खुद जिला बन गया, तो फड़ौदी व नावा नागौर में, यहाँ पर नागौर की जगह आप कर लेना वही डीडवाना कुचामन, या फिर आप कर सकते हो ब्रैकेट में नागौर भी, क्योंकि कौन सा लिखा आता है वो देख लेंगे। यहाँ पर नमक परीक्षण प्रयोगशाला भी जो है वो स्थित है। हालांकि आपको पता है, मैं आपको पैसे पहले मोटा मोटी बता दूं कि नागौर के अंदर, नावा के अंदर नमक के आप देखे हुए कभी गए हो तो नावा में नमक खूब निकलता है, फड़ौदी में नमक खूब निकलता है। इसके अलावा सांबर झील तो है ही है, वो अपन पहले पढ़ चुके, ये भी आपको विशेष तौर पे ध्यान रखना है। ये रही सांबर का नहीं लिखा गया, ये रहा अपने आयोडीन, एक सांभर भी लिख लेना, चलो सांभर जो है, सांभर झील, ठीक है, सांभर झील जो है, सांभर झील की मैं अगर बात करूं तो ये है आपके जयपुर ग्रामीण, ठीक है, जयपुर ग्रामीण में चलेगी भाई सांभर, हालांकि कुछ परसेंट नागौर में भी है इसका, तो ये चीज है। फिर बात आती है कि आयोडीन में राजस्थान कौन से स्थान, आयोडीन नमक, नमक में डाला जाता है आयोडीन को, तो आयोडीन में राजस्थान सेकंड है, गुजरात फर्स्ट है, ये ध्यान रखना। आयोडीन राजस्थान क्या है, सेकंड पोजीशन पर है, फर्स्ट है गुजरात है। राजस्थान में अन्य नमक, नमक के स्थान है ये, ठीक है ना, अन्य नमक उत्पादन के स्थान कौन कौन से हैं, तो आप देख सकते हो। एक तो डीडवाना, जहां पर सोडियम सल्फेट, हालांकि खाने का नमक नहीं होता है, सबसे घटिया क्वालिटी का नमक है ये, लेकिन प्रश्न है। और दूसरा पचपदरा, क्या है, पचपदरा बालोतरा, अब जिला बन गया बालोतरा, तो पचपदरा जो है बालोतरा के अंदर खारवाल जाति के द्वारा अपन पढ़ चुके, नमक निकाला जाता है, तो झीलों वाली चीज जगह शायद वहां पर पढ़ लिया होगा अपन ने। वैसे अगर एक प्रश्न आता है आपके कि सर्वाधिक नमक उत्पादन जिला पूछे तो नागौर जिला है, ठीक है, सर्वाधिक नमक उत्पादन जिला नागौर है, बाकी उसके बाद में अजमेर और जोधपुर का नंबर भी आ जाता है, ठीक है ना। और सांभर झील भी लिख लेना, ये नमक क्या है वैसे आप कॉमन सेंस है, नमक वाले बात तो काफी जानते भी होंगे। अब बात आती है कांच उद्योग की या ग्लास Industry, ठीक है ना, कांच उद्योग या फिर ग्लास Industry जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहां से प्रश्न भी हंड्रेड परसेंट आते हैं। पहली बात तो ये कि इस कांच उद्योग, कोई भी उद्योग शुरू करेंगे तो कंपनी स्थापित करेंगे, फैक्ट्रियां लगाएंगे या फिर मिल लगाएंगे, वही प्रश्न आएगा। तो hi tech precision glass factory कहां पर है? Hitech precision glass factory Dholpur में है। शराब की जितने भी बोतलें होती है कांच की होती है, तो हालांकि प्लास्टिक की भी होती है, लेकिन शराब की बोतलें बनाने का कारखाना है, उसका नाम है hitech precision glass factory Dholpur में। ओके, दूसरी बात, धौलपुर ग्लास वर्क्स, ये भी धौलपुर में, ये प्राइवेट कंपनी है, ये भी कांच उद्योग की है। फिर है Semcor glass industry, Semcor glass industry Kota में, ग्लास का मतलब कांच ही है, ठीक है। ये क्या करती है, ये टीवी की पिक्चर ट्यूब बनाती है, ठीक है ना। टीवी जो होता है उसकी ट्यूब है, पिक्चर ट्यूब, जिसे हमें दिखाई देती है कोई चीज, वो कांच की बनती है, वो सेमकोर ग्लास Industry कोटा में बनती है। क्वेश्चन आएगा कि टीवी की पिक्चर ट्यूब राजस्थान में कहां पर बनती है, फिर कौन सी Industry है, तो सेमकोर ग्लास इंडस्ट्रीज कोटा, ठीक है। फिर है फ्लोर ग्लास संयंत्र, ये भिवाड़ी, भिवाड़ी जगह देखो पहले अलवर में थी, लेकिन अब ये नया जिला बन गया खैरथल तिजारा, मैंने अपडेट कर दिया है। फ्लोर ग्लास संयंत्र भिवाड़ी, आप चाहें तो ब्रैकेट में अलवर भी याद रख लेना, क्योंकि ये दो तीन टॉपिक ऐसे हैं जहां से हो सकता है पुराना कंटेंट भी आ जाए। और यहाँ पर क्या है कि सेंट गोबेन कंपनी है, उसके द्वारा ये संयंत्र लगाया गया है। सेंट गोबेन कंपनी फ्रांस की है, ये भी जरूर साइड में लिखना। ये जो है अपना भिवाड़ी खैरथल तिजारा वाला फ्लोर ग्लास संयंत्र, ठीक है ना, फ्लोर ग्लास संयंत्र ये जो फ्रांस की कंपनी है सेंट गोबेन कंपनी, उसके द्वारा यहाँ पर लगाया गया। फ्लोर ग्लास होता है ना, जिसमें अपन जैसे आपने कभी देखा है वीडियो ऊपर चलते हैं जैसा लगता है जैसे गिर जाएंगे, वो बहुत मजबूत होता है वो। फिर है गिलोट, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, मतलब चीज। गिलोट जगह पड़ती है नीमराना। नीमराना पहले अलवर था, बट ये कोटपुतली बहरोड जिले में जगह पड़ गई अब। कहां पर? कोटपुतली बहरोड, ठीक है। यहां पर क्या मामला है भाई? यहां पर सिरेमिक औद्योगिक जोन, जो कांच ग्लास Industry के डेवलपमेंट के लिए होता है सिरेमिक, तो सिरेमिक औद्योगिक जोन, औद्योगिक जोन है जो रिको कंपनी के द्वारा, अभी अपन लास्ट में जानेंगे रिको कंपनी की पूरी डिटेल जानेंगे, रिको का पूरा नाम जानेंगे, रिको की स्थापना जानेंगे, इसके संयंत्र भी जानेंगे। तो सिरेमिक औद्योगिक जोन रिको कंपनी के द्वारा लगाया गया है, कहां पर? गिलोट में। गिलोट कहां पर है? नीमराना कोटपुतली बहरोड में। राजस्थान का पहला, राजस्थान का पहला सिरेमिक औद्योगिक जोन है, राजस्थान का पहला, ठीक है ना। स्थापना इसकी हुई थी 2014 में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक सिरेमिक और भी है, वो है आपका जगह पड़ती है सथाना ब्यावर। पहले यहां पर अजमेर आता था, बट अब नया जिला ब्यावर बनने के बाद में सथाना ब्यावर में भी एक सिरेमिक औद्योगिक जोन वहां पर भी है, ये भी आपको साइड में लिखना है। बाकी बीकानेर के अंदर ये बनाया जा रहा है भाई एक सिरेमिक हब, ठीक है ना, जहां पर यहां पर भी सिरेमिक कारखाना बड़ा सा संयंत्र लगाया गया है जो सिरेमिक हब के नाम से बीकानेर में। तो प्रश्न आएंगे तीन सिरेमिक हब के, ceramic Bikaner, ceramic Beawar, ceramic Gilot जो कि कोटपुतली बहरोड है, ठीक है ना, तीनों याद कर लेना। अब नई हेडिंग लगाओ भाई, केमिकल Industry, रासायनिक उद्योग, ठीक है ना। रासायनिक उद्योग की अगर बात करें, केमिकल Industry की बात करें, तो सीधी सी बात यह है, ये जो अपने केमिकल बनाने वाली या रासायनिक खाद बनाने वाली होती है ना, वो सब इसी में आती है। राजस्थान राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स लिमिटेड, बहुत ही गजब का इंपॉर्टेंट सेशन, बहुत बढ़िया, ये प्रश्न बहुत बार आया है भाई, ठीक है। राजस्थान राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स लिमिटेड कहां पर है? कपासन चित्तौड़गढ़। कहां पर है? कपासन चित्तौड़गढ़ के अंदर। उत्तर भारत का डीएपी खाद का कारखाना है, उत्तरी भारत का सबसे बड़ा डीएपी खाद बनती है यहां पर, ठीक है। प्रश्न आएगा, निम्न कोई चार पांच कारखानों के नाम होंगे, चार ऑप्शन होंगे कि निम्न में से कौन सा कारखाना है जहां पर डीएपी खाद बनती है, तो वो उसका नाम है राजस्थान राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स लिमिटेड। कहां पर है? कपासन। कपासन कहां पर है? चित्तौड़गढ़।
ओके, इंडियन पोटास लिमिटेड कहां पर है? जयपुर। ये भी पोटास बनाती है, पोटास भी आपको पता है क्या यूज है, मैं बता चुका खनिजों के अंदर, बिल्कुल। फिर है चंबल फर्टिलाइजर्स एंड केमिकल्स कहां पर है? गड्ढेपान कोटा, गड्ढेपान कोटा। फिर श्रीराम फर्टिलाइजर्स एंड केमिकल्स कहां पर है? कोटा में। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हर चीज सोने में जड़ लेना, सोने में, या फिर चाहो तो चांदी में, जिसमें भी जड़ो जड़ लेना, फैक्ट है, सीधे सीधे प्रश्न आएंगे, ठीक है। राजस्थान एक्सप्लोसिव्स एंड केमिकल्स, ये भी धौलपुर में, जगह ध्यान रखना, ठीक है। और जेके टायर सुनेंगे, जेके टायर्स वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। जेके टायर कारखाना कांकरौली राजसमंद के अंदर, ठीक है। तो जेके टायर्स कहां बनते हैं? कांकरौली राजसमंद में। टायर ट्यूब कारखाना अलग है, जेके टायर अलग है। जेके टायर तो राजसमंद चला गया, और टायर ट्यूब जो ऊपर का खपरा तो उसके अंदर डलते हैं, तो टायर ट्यूब कारखाना जो है वो आपके अलवर में है, ठीक है, okay. Shriram Raymond and tyre board ये आपके कोटा में है। मोदी केमिकल्स, मोदी कहां पर है? भीलवाड़ा में, ठीक है, ऐसा मान लो। तो मोदी केमिकल्स कारखाना है वो भीलवाड़ा में है। और जेके सिंथेटिक, देखो ये जेके कंपनी बहुत बड़ी कंपनी है, जेके टायर में भी है, जेके के पेपर भी आते हैं ना, आप देखे होंगे। और तो जेके सिंथेटिक कोटा, सारे के सारे फैक्ट है, घोट के पी जाना, छपेंगे। अब बात करते हैं अपन इंजीनियरिंग उद्योग की, तो उसमें जो अब सबसे पहले बात करते हैं अपन तो Jaipur metals and electricals limited, ये जो है इंजीनियरिंग उद्योग में एक कंपनी है, लिमिटेड कंपनी, उन्नीस सौ तैंतालीस में इसकी स्थापना की गई थी। बिजली के मीटर देखे होंगे, लोहे के मीटर होते हैं, गांव में तो नहीं देखे होंगे, लेकिन जयपुर के अंदर सब जगह लगे हुए हैं। उसी पाइपलाइन के जैसे घर के ऊपर कनेक्शन हो, बिजली का मीटर लगा होता है, उसमें यूनिट आते हैं, ठीक है। तो बिजली के मीटर बनाने वाली कंपनी कौन सी है? Jaipur metals and electricals limited. हालांकि उन्नीस सौ तैंतालीस में स्थापना हुई थी, लेकिन ये फिलहाल हर वर्तमान में ये बंद है, ओके। फिर है एक कैप्स्टन मीटर, कैप्स्टन मीटर उन्नीस सौ बासठ में ये भी कंपनी, ये मीटर कंपनी का नाम है कैप्स्टन मीटर, उन्नीस सौ बासठ में जयपुर में हुई थी, ये पानी के मीटर बनाती है, ठीक है। यहां पर क्या बात की, ये बनाती है बिजली मीटर, बिजली मीटर, सॉरी मैंने पानी बोल दिया, बिजली मीटर। ये जो बिजली वाले मीटर होते हैं ना, अपन देखे होंगे क्या कहते भी है ना कि जयपुर के मीटर फेमस है, बिल्कुल ये कंपनी बनाती है। और पानी के मीटर बनाती है, वो बनाती है कैप्स्टन मीटर, ये कंपनी बनाती है, ठीक है ना, कैप्स्टन मीटर। ये जयपुर की कंपनी उन्नीस सौ बासठ में स्थापना की गई है। पानी के मीटर होते हैं लोहे के जैसे होता है, गोल गोल एकदम गोल सा मीटर होता है, पानी अंदर से जो चलेगा उस पाइप के अंदर से तो उसमें यूनिट आते रहेंगे, ठीक है। उसका फिर महीने का बिल आ जाता है, हालांकि कम आता है लेकिन आता है। फिर है राजस्थान, कुछ अब कंपनियों की बात कर लेते हैं। Rajasthan electronics and instruments limited, जिसको शॉर्ट में रील बोला जाता है, जो आजकल ये उंगली घुमाते हैं ना, वो वाली रील है, वो वाली रील ये नहीं है, ध्यान रखना लेकिन, ठीक है, ओके।
तो Rajasthan electronics and instruments limited, short में रील, वेरी इंपॉर्टेंट है। बात यह कि स्थापना कब हुई? 1981 में। मिनी रत्न कंपनी का दर्जा इसको मिला गया है। मिनी रत्न बोलेंगे तो रत्न है, रत्न, मिनी रत्न का दर्जा मिला इसको उन्नीस सौ सत्तानवे में। इसका हेडक्वार्टर या ऑफिस कहां पर है? जयपुर के पास में ही, जहां जयपुर के लोग तो जानते होंगे, कनकपुरा वैसे रेलवे स्टेशन भी है, उस कनकपुरा जयपुर के अंदर जो है इसका ऑफिस है, ठीक है, कार्यालय है। 2016 में प्राइम मिनिस्टर ने इसे स्वतंत्र केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र की मंजूरी दे दी है। अब ये इंडिपेंडेंट है, स्वतंत्र केंद्रीय सार्वजनिक बन गया है ये, ठीक है। ये कंपनी का भी साइड में लिख लेना। बाकी एक प्रश्न ये भी मिला था कि भविष्य का ईंधन अगर देखा जा रहा है किसी को तो बायोडीजल को भविष्य का ईंधन, क्योंकि पेट्रोल डीजल का तो मामला बीतने वाला है अब, तो बायोडीजल जो है भविष्य का ईंधन माना जा रहा है। फिर ग्यारहवां जो है वनस्पति घी या तेल उद्योग है, ये भी अपन को पढ़ना है। राजस्थान में वनस्पति घी बनाने का पहला कारखाना कहां पर लगा? भीलवाड़ा में। कब लगा? 1964 में। ध्यान रखें, भीलवाड़ा में लगा, 1964 में लगा। टेंथ क्लास की साइंस अपन पढ़ते थे, हाइड्रोजनीकृत मतलब उसको रिफाइंड करना, प्योर करके, जैसे अशुद्धि हटा देना, वो हाइड्रोजनीकृत हो जाता है, ठीक है। तो राजस्थान में वनस्पति घी बनाने का पहला कारखाना भीलवाड़ा में है 1964 में। हाइड्रोजनीकृत तेल का ये उसमें मतलब यहाँ पर होता है। फिर बात आती है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो सरसों का तेल भी खाना पसंद भी करते होंगे सब्जी वगैरह में, तो भारत में सरसों का तेल उद्योग, ठीक है ना, वो भारत भर में प्रसिद्ध है। वो कहाँ का है? भरतपुर का। तो ऐसा मान लो कि भरतपुर में की सरसों का तेल सबसे नंबर वन पर है, तो भरतपुर में सरसों का तेल उद्योग पूरे भारत में फेमस है। बहुत बड़ी बात है राजस्थान के लिए, ठीक है। एक छोटी सी बात लिखी है भाई, गंवार जानते हो? गंवार जो फसल होती है, दाने होते हैं बड़े बड़े, गंवार के दानों में 28 से 30 परसेंट उसके दानों में गोंद होता है, गोंद उसकी मात्रा होती है, जिसका उपयोग अपन दवा बनाने में या कपड़ा उद्योग के अंदर उसका बेसिकली यूज किया जाता है। तभी गंवार के भाव ना बीच बीच में बढ़ते जाते हैं, कभी सुना भी होगा आपने, है ना। यही कारण है क्योंकि उसका इन Industry में यूज होता है। अब एक दो इंपॉर्टेंट फैक्ट और लिख लेते हैं। रामपुरा भाटियान गांव जोधपुर के अंदर पड़ता है, वैसे जोधपुर ग्रामीण में लिखा सकता है, ठीक है। ये राजस्थान का पहला व भारत का तीसरा मसाला पार्क, जिसको अपन इंग्लिश में बोलते हैं स्पाइस पार्क। भाई मसालों को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? स्पाइस। तो ध्यान रखें, रामपुरा भाटियान गांव जोधपुर ग्रामीण या जोधपुर में राजस्थान का पहला और भारत का तीसरा मसाला पार्क है या स्पाइस पार्क है। सेकंड पूछे तो सेकंड अपना राजस्थान का ही है ना, सेकंड मसाला पार्क इन राजस्थान, ठीक है। तो वो है अपना रामगंज कोटा, ठीक है, रामगंज कोटा। ओके, दो फैक्ट और है, पेजलाना व पोर्टलैंड, ये सीमेंट की किस्में है, है ना, सीमेंट किस्में है। ये कभी आ जाए प्रश्न की पोर्टलैंड क्या है या फिर पोजलाना क्या है, सीमेंट की, सीमेंट होगा तो बड़ा सा पोर्टलैंड बनाया जा सकता है, सीमेंट अच्छी होगी तो पोज भी बढ़िया दिया जा सकता है घर का, ठीक है, ये चीज है। राजस्थान का शराब उत्पादक स्कॉटलैंड अगर पूछे तो वह अलवर। राजस्थान का शराब उत्पादक स्कॉटलैंड कौन है? अलवर। वेरी इंपॉर्टेंट है, कुछ कंपनियों की बात कर लेते हैं, लेकिन हाँ ये बजट वाली बातें हैं भाई। बीएसटीसी में तो यहां से प्रश्न नहीं आएगा, ये बात है, लेकिन फिर भी पढ़ लेना चाहिए। बाकी जो एलडीसी की तैयारी कर रहा है, जो वीडियो पटवार की तैयारी कर रहा है, उनके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है। जीडीपी, जीएसपी, इनमें कितनी वृद्धि हुई, कितना कितना योगदान है हमारे उद्योगों का, ये फैक्ट लिखे हुए हैं। स्थिर कीमतों पर कितना योगदान है और परिचित कीमतों पर कितना योगदान है, ये तो है उद्योग क्षेत्र में जीडीपी के लिए, ये उद्योग क्षेत्र में जीएसपी के लिए, और वृद्धि 2011-12 से लेकर 22-23 तक, क्योंकि अभी आंकड़े हमारे पास अपने पास में वही है, कितनी वृद्धि हुई वो भी आपको देख लेना, ठीक है ना। ओके, जीएसवी में प्रचलित मूल्य पर उद्योग का योगदान कितना है, तो 27.31% है। अगर वैसा देखा जाए तो तीन पॉइंट भैया अपना जो ऊपर लिखा हुआ है ना, ये बात समथिंग है, 3.58 लाख करोड़, याद हो जाता तो ठीक है, ये फैक्ट सीधे सीधे लिखे हुए आते हैं। और ये भी है उद्योग क्षेत्र के उपक्षेत्र कौन कौन से माने जाते हैं, उपक्षेत्र का मतलब एक अलग ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन, तो विनिर्माण, निर्माण, खनन, विद्युत, गैस, जलापूर्ति, यानी ये भी उद्योग क्षेत्र के उपक्षेत्र में आते हैं, ठीक है। ये प्रचलित में देख लो, ये इतना इतना इसका डेटा है, अगर याद रह जाता हो तो ठीक है। यहाँ से प्रश्न भी आते हैं बहुत ज़्यादा। मैक्सिमम वृद्धि 9.16% है भाई, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ये तो फैक्ट है जो बजट में घोषित बातें होती है, इनको सीधा सीधा रटा जाता है, ठीक है। ओके, फिर 2021-22 में कुल निर्यात हुआ था बहत्तर हजार करोड़ का उद्योगों में, ठीक है। कुल निर्यात का 60% है ये अगर देखा जाए तो। इसमें अगर आपसे पूछे कि उद्योगों में कुल निर्यात बहत्तर हजार करोड़ का हुआ, इसमें कौन सी टॉप 5 वस्तुओं का ज़्यादा हमें मतलब परचेज किया गया या फिर ज़्यादा कोई चीज़ की खपत हुई या पैसा मिला, तो वो इंजीनियरिंग फील्ड में, कपड़ा उद्योग में, धातुएं, हस्तशिल्प और रासायनिक, इनके अंदर सबसे ज़्यादा टॉप 5 में ये है उद्योगों में, जिनसे अच्छा खासा हमें इनकम पैदा हुई। फिर बात आती है राजसिको, जो राजस्थान लघु उद्योग निगम है, ये किन किन क्षेत्रों में योगदान देता है, बढ़ावा देता है, तो ये लघु उद्योगों को या हस्तशिल्प जो बनाते हैं घर पर वो, या गलीचे उद्योग को ये जो है बढ़ावा देता है या इनकी मदद करता है, इनको प्रमोट करता है। इस कंपनी के या राजसिको निगम के जितने भी शोरूम लगते हैं वो राजस्थली के नाम से लगते हैं। जयपुर में भी अपने अजमेरी गेट के ऊपर 2007 में पहला लगा था, ये ध्यान रखना, राजस्थली के नाम से इसके शोरूम लगते हैं, ठीक है, या एक ही बात है। फिर कंपनी आती है रिको। रिको की मैं अगर बात करूं तो राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास एवं विनियोग निगम लिमिटेड। पहली बात तो फुल फॉर्म वेरी इंपॉर्टेंट है, राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास एवं विनियोग निगम लिमिटेड। दूसरी बात, स्थापना कब हुई? तो जनवरी 1980 में इस रिको कंपनी की, जो अपने सीतापुर इंडस्ट्री एरिया है, आपको पता है वहां पर रिको कंपनी के बड़े बड़े संयंत्र है, तो रिको कंपनी की स्थापना 1980 जयपुर में हुई, सॉरी 1980 में हुई। और ये भी जो है प्रमोट करती है वो लघु, मध्यम और वृहद तीनों को। ये तो सिर्फ लघु उद्योगों को, राशि को तो, लेकिन रिको लघु, मध्यम और वरिष्ठ तीनों तरह के उद्योगों की वित्तीय सहायता करता है। ये वेरी इंपॉर्टेंट है। फिर आरएफसी आता है, राजस्थान फाइनेंस निगम, ठीक है, राजस्थान वित्त निगम, जिसको अपन शायद कॉर्पोरेशन बोलते हैं निगम को इंग्लिश में। तो स्थापना इसकी हुई 17 जनवरी 1955 को, ठीक है। अधिनियम भी याद रखना उन्नीस सौ इक्यावन, ये तो था, ये था आपने उन्नीस सौ छप्पन वाले अधिनियम के तहत, और इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन के अधिनियम के तहत। इसका मुख्यालय उद्योग भवन जयपुर, सी स्कीम में ही पड़ता है उद्योग भवन, उद्योग भवन जयपुर के अंदर जो है आरएफसी का हेडक्वार्टर या मुख्यालय है। फिर रूडा, रूडा भी वेरी इंपॉर्टेंट है, राजस्थान गैर कृषि विकास अधिकरण, स्थापना वेरी इंपॉर्टेंट, नवंबर उन्नीस सौ पचानवे के अंदर स्थापना की गई, ठीक है भाई। तो बहुत ही टॉप लेवल का सेशन कंप्लीट हो गया है। छपेंगे प्रश्न, ढंग से पढ़ लेना और पढ़ के मजा भी आया होगा, क्योंकि वो चीज है जिसका नॉलेज होना अपन को बहुत ज्यादा जरूरी है। तो राजस्थान के उद्योग कंप्लीट हो गए, पर्यटन कंप्लीट हो गया, अपने अकाल वाला कंप्लीट हो गया, ये जितने भी छोटे छोटे जिले, नदियां, सारे टॉपिक वो हैं जहां से प्रश्न आता ही आता है, ठीक है। मिलते हैं फिर नए सेशन के साथ में। इसको ढंग से पहले पढ़ लेना, याद कर लेना, नोट्स प्रॉपर बना लेना, ठीक है, ओके।